बच्चों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 की गणित की पाठ्य पुस्तक का अध्याय तीन, दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म, जिसके भाग तीन में आज हम चर्चा करेंगे प्रश्नावली 3.1 प्रश्न संख्या एक से तीन तक। बच्चों, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं भाग दो के अंतर्गत कि किस प्रकार से किस प्रकार से प्रश्नों में दी गई स्थितियों का ज्यामितीय और बीजगणितीय निरूपण किया जाता है। उसी पर आधारित है प्रश्नावली 3.1 और इसके सभी सवाल। आइए बच्चों एक एक करके सभी को हल करते हैं। देखिए प्रश्न संख्या एक, आफताब अपनी पुत्री से कहता है सात वर्ष पूर्व, सात साल पहले की बात हो रही है बच्चों, सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, अर्थात सात वर्ष पूर्व जो उसकी पुत्री की आयु थी उसकी सात गुनी आयु का कौन था? आफताब। अब से तीन वर्ष बाद फिर आपको दूसरी स्थिति बताई जा रही है तीन वर्ष बाद की, मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा, अर्थात तीन वर्ष बाद आफताब की पुत्री की जो आयु रहेगी उसकी तीन गुना किसकी आयु रहेगी? आफताब की। क्या यह मनोरंजक है? बिल्कुल मनोरंजक है। देखिए आफताब और उसकी पुत्री की आयु का संबंध किस प्रकार से है? सात वर्ष पूर्व तो वो क्या है, सात गुनी का आयु का है अपनी पुत्री की आयु से, और तीन वर्ष बाद क्या है, तीन गुनी आयु का है। तो इंटरेस्टिंग तो है ही। इस स्थिति इस स्थिति को बीजगणितीय एवं ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। तो बीजगणितीय रूपों में व्यक्त करने के लिए बच्चों मैंने आपको सिखाया था कि आपको क्या पता होनी चाहिए, अज्ञात राशि कौन-कौन सी है ये आपको पता होना चाहिए, और जो दी गई दो शर्तें हैं वो कौन-कौन सी हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ अज्ञात क्या है, आफताब की आयु और उसकी पुत्री की आयु। और बच्चों एक बात हमेशा याद रखिए, जब भी आयु संबंधी प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे और आपको आयु अज्यूम करनी है, माननी है, तो आप हमेशा क्या करें, वर्तमान आयु माने। हल में हम क्या लिखेंगे, देखिए बच्चों हल में हम सर्वप्रथम लिख देंगे माना कि माना कि आफताब आफताब की वर्तमान आयु वर्तमान आयु बराबर एक्स वर्ष। आफताब की वर्तमान आयु क्या मान लें, एक्स वर्ष, तथा तथा उसकी पुत्री की वर्तमान आयु, पुत्री की वर्तमान आयु ये क्या मान लें, वाई वर्ष। कितनी मान लें, वाई वर्ष। ठीक है, स्थिति एक देखिए, पहली स्थिति क्या है, सात वर्ष पूर्व की। तो हम देखते हैं सात वर्ष पूर्व अर्थात वर्तमान से सात साल पहले।
आफताब की आयु देख लेते हैं। आफताब आफताब की आयु कितनी रही होगी? अभी एक्स साल है, सात साल पहले कितनी होगी? बिल्कुल एक्स माइनस सात वर्ष कितनी रही होगी? एक्स माइनस सात वर्ष। फिर देखते हैं उसकी पुत्री की आयु, तो उसकी पुत्री की आयु कितनी रही होगी? हम लिख लेंगे तथा उसकी पुत्री की पुत्री की आयु ये आपको मिल जाएगी y माइनस सात वर्ष, क्योंकि उसकी पुत्री की वर्तमान आयु कितनी है? Y वर्ष, तो सात साल पहले कितनी रही होगी? Y माइनस सात वर्ष। ठीक है ना बच्चों। अब अब प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार देखिए बच्चों, आपसे क्या कहा गया है कि जो आफताब की आयु है x माइनस सात वर्ष, ये है सात गुनी किसकी? उसकी पुत्री की आयु अर्थात y माइनस सात की। इस पुत्री की आयु का सात गुना करते ही क्या मिलेगा आपको? आफताब की आयु मिलेगी। यहाँ से जब आप हल करेंगे तो ये मिल जाएगा x माइनस सात बराबर सात वाई उनचास, और यहाँ से यहाँ से बच्चों आपको मिल जाएगा x माइनस सात वाई प्लस बयालीस बराबर ज़ीरो। ये हो गया स्थिति एक का बीजगणितीय निरूपण। फिर देखिए स्थिति दो, स्थिति दो, स्थिति दो आपके पास क्या है? तीन वर्ष बाद की बात हो रही है। तीन वर्ष बाद, वर्तमान से तीन वर्ष बाद, तो तीन वर्ष बाद आफताब की आयु क्या होगी? आफताब की आयु हो जाएगी x प्लस तीन वर्ष तथा तथा उसकी पुत्री की आयु, उसकी पुत्री की आयु, पुत्री की आयु हो जाएगी y प्लस तीन वर्ष। कितनी बच्चों? Y प्लस तीन वर्ष। तीन साल बाद की बात हो रही है तो हम क्या करेंगे? तीन जोड़ देंगे वर्तमान आयु में। ठीक है, अब प्रश्नानुसार देखिए, अब प्रश्नानुसार प्रश्न में आपको क्या कहा गया है?
कि ये जो आफ्ताब की आयु है ना x प्लस तीन, ये क्या है, तीन गुनी है उसकी पुत्री की आयु। अर्थात मैं कह सकता हूँ पुत्री की आयु को तीन से गुणा करने पर आफ्ताब की आयु आ जाएगी। ये आपको मिल जाएगा x माइनस तीन वाई। देखिए ये प्लस का तीन वाई इधर आके माइनस का तीन वाई हो जाएगा, इधर तीन तिया नौ, नौ में से तीन गया तो छः। ये हो गया समीकरण संख्या दो। तो ये दूसरी स्थिति का बीजगणितीय निरूपण, दोनों समीकरण हमने प्राप्त कर लिए हैं। अर्थात हमने दी गई स्थिति, दी गई जो स्थिति थी आफ्ताब और उसकी पुत्री की आयु, उनका क्या कर दिया है, बीजगणितीय निरूपण कर दिया है। अब हम करेंगे इसका ज्यामितीय निरूपण। तो ज्यामितीय निरूपण के लिए बच्चों हम जानते हैं कि प्रत्येक प्रत्येक समीकरण के हम क्या निकालेंगे, कम से कम दो दो हल निकालेंगे। तो देखिए समीकरण समीकरण एक से हम लिखेंगे, समीकरण एक क्या है, x माइनस सात वाई प्लस बयालीस माइनस सात वाई प्लस बयालीस बराबर बराबर ज़ीरो से आप क्या कीजिए, एक चर के मान रखते जाइए, दूसरे के प्राप्त करते जाएंगे। ठीक है, एक के रखते जाइए, दूसरे के प्राप्त करते जाएंगे। X बराबर ज़ीरो रखने पर x का मान ज़ीरो रख दीजिए तो यह जाएगा ज़ीरो माइनस सात वाई प्लस प्लस बयालीस बराबर ज़ीरो। यहाँ से सात वाई बराबर बयालीस आ जाएगा और y बराबर कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। Y बराबर कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। X के स्थान पे ज़ीरो रखेंगे तो अब मैं रख देता हूँ x बराबर सात रखने पर, x बराबर सात रखने पर ऐसे मान रखेंगे बच्चों जिससे y के मान भी आपके पास क्या है, पूर्णांक आए। ठीक है, तो देखिए ये हो जाएगा सात माइनस सात वाई प्लस बयालीस बराबर ज़ीरो, सात वाई बराबर हो जाएगा उनचास और y बराबर कितना आ जाएगा सात। तो जब आप x बराबर सात रखते हैं तो y बराबर कितना आता है सात, x बराबर ज़ीरो रखते हैं तो y बराबर कितना आता है छः। अतः अतः समीकरण एक के लिए हल सारणी, एक के लिए हल सारणी देखिए बच्चों इस प्रकार से बन जाएगी।
X और y, x बराबर ज़ीरो तो y बराबर छः, x बराबर सात तो y बराबर भी कितना? सात। X बराबर ज़ीरो, y बराबर छः, x बराबर सात तो y बराबर भी सात। ठीक यही काम हम किसके साथ करेंगे? समीकरण दो के साथ। तो हम लिखेंगे समीकरण समीकरण दो, क्या है समीकरण दो? X माइनस तीन वाई बराबर छः, x माइनस तीन वाई बराबर छः से। अब देखिए x के मान रखते जाइए, y के प्राप्त करते जाएंगे, ठीक है। तो x बराबर ज़ीरो रखने पर वापस से x बराबर ज़ीरो रख रहा हूँ, तो देखिए ज़ीरो माइनस तीन वाई बराबर छः और y बराबर कितना आ जाएगा? माइनस का दो। X बराबर ज़ीरो रखने पर y बराबर आ जाएगा माइनस का दो। फिर देखिए x बराबर छः रखने पर अगर मैं x के स्थान पर छः रख देता हूँ तो यह जाएगा छः माइनस तीन वाई बराबर छः, तीन वाई बराबर ज़ीरो और y बराबर कितना आ जाएगा? ज़ीरो। Y बराबर ज़ीरो आएगा जब x बराबर कितना है? छः। हम लिखेंगे अतः समीकरण समीकरण दो के लिए दो के लिए हल सारणी, समीकरण दो के लिए हल सारणी बच्चों किस प्रकार से तैयार हो गई? X का मान रखते गए, y का मान प्राप्त करते गए। X, y, x का मान जब आपने ज़ीरो रखा तो y का मान कितना आया? माइनस दो। X का मान जब आपने छः रखा तो y का मान कितना आया? Y का मान आ गया ज़ीरो। तो इस प्रकार से ज्यामितीय निरूपण के लिए दोनों समीकरणों की हल सारणी हमने तैयार कर ली। अब करते हैं ज्यामितीय निरूपण बच्चों। उसके लिए आप ले लीजिए ग्राफ पेपर, ग्राफ पेपर ले लीजिए इस तरीके का और उस पर बना लीजिए एक्स अक्ष और वाई अक्ष। तो ये वाई अक्ष बना लिया इस प्रकार से और ये बच्चों हमने बना लिया एक्स अक्ष। एक्स अक्ष और वाई अक्ष बना ले, जहां दोनों काटेंगे वो कौन सा बिंदु आएगा? मूल बिंदु कहते हैं जहां एक्स अक्ष और वाई अक्ष दूसरे को काटते हैं। ये x, x dash, y, y dash, x अक्ष और वाई अक्ष, जहां दोनों प्रतिच्छेद करें वह बिंदु हो जाएगा मूल बिंदु ओ। कौन सा बिंदु? मूल बिंदु ओ। यहाँ इस साइड आप लिख दें पैमाना, पैमाना क्या है? X और y के हलों के मान देखिए बच्चों कैसी छोटी संख्याएं हैं, तो एक सेंटीमीटर या एक बड़ा खाना बराबर एक इकाई ले लें। दोनों अक्षों पर एक सेंटीमीटर बराबर एक इकाई, अर्थात एक सेंटीमीटर एक इकाई को व्यक्त कर रहा है। समीकरण एक के हलों को दर्शाइए। एक का हल हो गया जीरो कोमा छः, जीरो कोमा छः को दिखाइए। X पे जीरो वाई पे छः, एक दो तीन चार पाँच छः, तो ये आ गया आपके पास जीरो कोमा छः। फिर, फिर देखिए दूसरा मान क्या है, सात कोमा सात, एक्स पे भी सात वाई पे भी सात, एक्स पे सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, वाई पे भी सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये आ गया है सात कोमा सात। कितना आ गया है? सात कोमा सात। दोनों को मिलाकर हम क्या खींच देंगे, एक सरल रेखा, एक सरल रेखा खींच देंगे दोनों को मिलाते हुए, इन दोनों बिंदुओं को मिलाते हुए एक सरल रेखा खींच दीजिए इस प्रकार से। ये इस प्रकार से आपको एक सरल रेखा प्राप्त हो जाएगी समीकरण एक द्वारा निरूपित। समीकरण एक क्या है, x माइनस सात वाई प्लस बयालीस बराबर जीरो, x माइनस सात वाई, एक्स माइनस सात वाई प्लस बयालीस बराबर जीरो द्वारा निरूपित सरल रेखा। ठीक है, फिर देखिए दूसरे समीकरणों के हलों को भी प्रदर्शित कीजिए ग्राफ में। जीरो कोमा माइनस दो, एक्स पे जीरो वाई पे माइनस दो, तो ये बिंदु आ गया जीरो कोमा माइनस दो। फिर दूसरा हल क्या है, छः कोमा जीरो, एक्स पे छः, एक्स पे छः और वाई पे जीरो, तो छः कोमा जीरो, एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक है, दोनों को मिला दीजिए, दोनों को मिला दीजिए, दोनों बिंदुओं को मिला दीजिए और सरल रेखा, सरल रेखा की रचना कर दीजिए। इस प्रकार से आपको एक सरल रेखा मिल जाएगी। एरो लगाना मत भूलना बच्चों, एरो लगाना मत भूलना। समीकरण कौन सा है, x माइनस तीन वाई बराबर छः, एक्स माइनस तीन वाई बराबर छः। कैसी रेखाएं हैं ये, प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं, कहीं दूर जाके ये क्या करेगी, प्रतिच्छेद करेगी। तो प्रतिच्छेदी रेखाएं। किस प्रकार की रेखाओं को निरूपित कर रहा है ये? ज्यामितीय रूप से प्रतिच्छेदी रेखाओं को निरूपित कर रहा है। तो ये हो गया ज्यामितीय निरूपण। प्रश्न संख्या एक में आप इस तरीके से करेंगे, वर्तमान आयु मानेंगे, फिर दी गई स्थितियों के अनुसार समीकरण बनाएंगे, हर एक समीकरण के लिए दो दो हल निकालेंगे, प्रत्येक हल, प्रत्येक हल को ग्राफ में दिखाकर अभिष्ट अभिष्ट सरल रेखा युग्म प्राप्त कर लेंगे बच्चों। ठीक है, चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न क्या है। देखिए, क्रिकेट टीम के एक कोच ने तीन हजार नौ सौ रुपये में तीन बल्ले और छह गेंदें खरीदी। बाद में उसने एक बल्ला, एक और बल्ला तथा उसी प्रकार की तीन गेंदें एक हजार तीन सौ रुपये में खरीदी। इस स्थिति को भी आपको क्या करना है, बीजगणितीय तथा ज्यामितीय रूपों में व्यक्त करना है। तो बीजगणितीय रूप में व्यक्त करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, समीकरण बनाने पड़ेंगे, और समीकरण बनाने के लिए आपको क्या करनी पड़ेगी, अज्ञात राशियां ढूंढनी पड़ेंगी। अज्ञात राशियां क्या है बच्चों, यहाँ पर बल्ले और गेंद की कीमत। ठीक है, तो बल्ले और गेंद का मूल्य आपको मानना पड़ेगा। और मैंने आपको कहा था रोमिला और सोनाली वाला जब हमने एग्जाम्पल किया था, उदाहरण किया था कि जब भी आपको कीमत या मूल्य मानना हो तो एक वस्तु की कीमत या मूल्य माने। तो यहाँ पर देखिए बल्ला और गेंद की बात हो रही है, तो हम लिखेंगे माना कि एक बल्ले का मूल्य बराबर है रुपीज एक्स तथा एक गेंद का गेंद का मूल्य वो है रुपीज वाई। फिर देखिए प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार दो स्थितियां दी गई हैं। पहली स्थिति में तो आपको तीन बल्ले, तीन बल्ले और छह गेंदों का कुल मूल्य दे रखा है। एक बल्ला एक्स रुपए का, तीन बल्ले कितने रुपए के हो जाएंगे, तीन एक्स रुपए के। एक गेंद वाई रुपए की, छह गेंदें कितने रुपए की हो जाएगी, छह वाई रुपए की। दोनों की कीमत कितनी है, दोनों की कीमत है तीन हजार नौ सौ। तो ये हो गया समीकरण एक। फिर देखिए एक और बल्ला और उसी प्रकार की तीन गेंदें, एक बल्ला और उसी प्रकार की तीन गेंदों का मूल्य है एक हजार तीन सौ रुपये। समीकरण संख्या दो बच्चों, समीकरण संख्या दो। दोनों स्थितियों को हमने क्या कर दिया है, बीजगणितीय निरूपण कर दिया है। बीजगणितीय समीकरणों के रूप में हमने इसको व्यक्त कर दिया है बच्चों। समझ में आ गया आपको किस प्रकार से किया है? एक बल्ला और एक गेंद की कीमत आप मान लें और फिर दी गई स्थिति में रख दें तो दो समीकरण मिलेंगे। यही क्या होता है, बीजगणितीय निरूपण होता है। अब हम करेंगे इनका ज्यामितीय निरूपण और उसके लिए हम क्या करते हैं, प्रत्येक समीकरण के दो दो हल निकालते हैं। तो हम लिखेंगे समीकरण एक, तीन एक्स प्लस छः वाई बराबर तीन हजार नौ सौ से, देखिए x बराबर आप रख दीजिए सौ, तो x बराबर सौ रखने पर अब x का मान मैं एक दो पाँच सात नहीं रखूंगा बच्चों, डायरेक्ट रखूंगा सौ, क्योंकि देखिए यहाँ पर कितनी बड़ी संख्या दी गई है तीन हज़ार नौ सौ। तो x और y के मान भी आप बड़े बड़े रखिए। तो x बराबर सौ रखने पर आपको मिल जाएगा तीन गुणा सौ प्लस छः वाई बराबर तीन हज़ार नौ सौ। यहाँ से छः वाई बराबर तीन हज़ार छः सौ आ जाएगा। देखो तीन सौ घटेगा तो उधर से, और y बराबर आ जाएगा छः सौ। Y बराबर कितना आ जाएगा छः सौ। जब x बराबर कितना है, x बराबर है सौ। फिर देखिए x बराबर दो सौ रखेंगे तो दो तिया छः, इधर बच जाएगा तैंतीस सौ, उसमें छः का भाग नहीं जाएगा। फिर अगर आप तीन सौ रखेंगे तो काम, फिर अगर आप तीन सौ रखेंगे तो काम बन जाएगा। तो लिखिए x बराबर तीन सौ रखने पर यहाँ आपको मिल जाएगा तीन गुणा तीन सौ प्लस छः वाई बराबर तीन हज़ार नौ सौ। छः वाई बराबर आ जाएगा तीन हज़ार और y बराबर आ जाएगा पाँच सौ। y बराबर कितना आ जाएगा पाँच सौ। अतः समीकरण एक के लिए हल सारणी देखिए लिख देंगे हम, अतः समीकरण एक के लिए हल सारणी, समीकरण एक के लिए हल सारणी इस प्रकार की आपको प्राप्त होगी। X के मान y के मान, x बराबर सौ तो y बराबर कितना बच्चों छः सौ, x बराबर सौ तो y बराबर छः सौ, x बराबर तीन सौ तो y बराबर पाँच सौ। ठीक यही काम हमें किसके साथ करना है, समीकरण दो के लिए करना है। तो आप लिखेंगे समीकरण दो क्या था? X प्लस तीन वाई बराबर एक हज़ार तीन सौ से। देख लीजिए बच्चों, समीकरण दो, x प्लस तीन वाई बराबर एक हज़ार तीन सौ से। जब आप इसको हल करेंगे तो x का मान सौ रखने पर, x का मान सौ रखने पर देखिए सौ प्लस तीन वाई बराबर एक हज़ार तीन सौ, तीन वाई बराबर आ जाएगा एक हज़ार दो सौ, वाई बराबर आ जाएगा चार सौ। तीन का उधर ले जाके भाग लगाओगे क्या जाएगा चार सौ। फिर देखिए x बराबर अगर मैं रख देता हूँ चार सौ रख देता हूँ, दो सौ तीन सौ रखने पे काम नहीं बनेगा। X बराबर चार सौ रखने पर आपको मिल जाएगा चार सौ प्लस तीन वाई बराबर एक हज़ार तीन सौ, तीन वाई बराबर आ जाएगा नौ सौ, वाई बराबर आ जाएगा तीन सौ, वाई बराबर कितना आ जाएगा तीन सौ। अतः समीकरण दो के लिए हल सारणी, अतः समीकरण दो के लिए हल सारणी, दो के लिए हल सारणी किस प्रकार की बनेगी? देखिए बच्चों, ये x और y के मानों की सारणी किस प्रकार की बनेगी? X बराबर सौ तो y बराबर कितना? चार सौ, और x बराबर चार सौ, x बराबर चार सौ तो y बराबर कितना? तीन सौ। ठीक है, तो ये समीकरण एक के लिए हल सारणी, ये समीकरण दो के लिए हल सारणी, प्रत्येक समीकरण के लिए हमने दो दो हल निकाल लिए। अब हम कर सकते हैं इसका ज्यामितीय निरूपण बच्चों, किस प्रकार से? ग्राफ पेपर ले लें, ग्राफ पेपर ले लें, y अक्ष और x अक्ष बना लें, y अक्ष और x अक्ष बना लें इस तरीके से। ये तो हो गया x, x डैश, ये हो गया आपके पास y x y y dash, ठीक है। और ये जहां दोनों प्रतिच्छेद करते हैं कौन सा बिंदु? मूल बिंदु O। फिर देखिए बच्चों पैमाना, पैमाना आपको क्या लेना पड़ेगा? बड़े बड़े मान हैं, बड़े बड़े मान हैं, इसलिए आप लिख दीजिए पैमाना। यहाँ लिख रहा हूँ बच्चों, आपको ग्राफ पेपर पर ही लिखना है पैमाना।
एक सेंटीमीटर को मैं क्या मान लेता हूं? सौ इकाई। कितना? सौ इकाई। एक सेंटीमीटर किसके बराबर? सौ इकाई के बराबर। अब प्रत्येक हल बिंदु को, हल बिंदु को हम दिखाएंगे। सौ कोमा छः सौ, एक्स पे सौ, वाई पे छः सौ, एक्स पे सौ, वाई पे छः सौ। देखिए एक्स पे सौ ये रहा, एक खाना किसके बराबर है? सौ के, तो ये सौ, वाई पे छः सौ, एक सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, तो ये आ जाएगा, ये बिंदु आ जाएगा सौ कोमा छः सौ। कितना आ जाएगा? सौ कोमा सौ कोमा छः सौ। अगला हल क्या है? तीन सौ कोमा पाँच सौ, एक्स पे तीन सौ, एक्स पे तीन सौ ये रहा, वाई पे पाँच सौ ये रहा, तो ये रहा कितना? तीन सौ कोमा पाँच सौ। दोनों को मिलाएंगे और सरल रेखा खींच देंगे। दोनों बिंदुओं को मिलाएंगे और सरल रेखा खींच देंगे। इस प्रकार की सरल रेखा आपको मिलेगी। ठीक है, स्केल की सहायता से खींचिएगा बच्चों, दोनों बिंदुओं को अच्छी प्रकार से मिलाकर। समीकरण क्या है? समीकरण है पहला तीन एक्स प्लस छः वाई बराबर तीन हजार नौ सौ। तीन एक्स, तीन एक्स प्लस छः वाई बराबर तीन हजार नौ सौ। ठीक है, फिर दूसरा समीकरण जो है उसके हलों को दिखाएंगे। सौ कोमा चार सौ, सौ कोमा चार सौ ये रहा, कौन सा बिंदु है? सौ कोमा चार सौ वाला, सौ कोमा चार सौ वाला बिंदु है। ये हो गया सौ कोमा चार सौ वाला बिंदु। फिर देखिए चार सौ कोमा तीन सौ, एक्स पे चार सौ, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ और वाई पे, वाई पे कितना? वाई पे तीन सौ, वाई पे तीन सौ, सौ, दो सौ, तीन सौ। दोनों को, दोनों को मिलाते हुए, मिलाते हुए सरल रेखा खींच देंगे स्केल की सहायता से। स्केल की सहायता से इस प्रकार की आपको एक सरल रेखा मिल जाएगी। इस प्रकार की आपको एक सरल रेखा मिल जाएगी। और ये, ये हो गया दोनों समीकरणों का ज्यामितीय निरूपण। कौन सा समीकरण है ये? दूसरा, x प्लस तीन वाई बराबर एक हजार तीन सौ। ये किस समीकरण की है? X प्लस तीन वाई बराबर एक हजार तीन सौ। कैसी रेखाएं आई है बच्चों? प्रतिच्छेदी रेखाएं। जैसा कि प्रश्न संख्या एक में आपके पास प्रतिच्छेदी रेखाएं आई थी, प्रश्न संख्या दो में भी आपके पास क्या आई हैं, प्रतिच्छेदी रेखाएं ही आई हैं। ठीक है, अब देखते हैं प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या तीन पर ध्यान दें बच्चों। दो केजी सेब की बात हो रही है और एक केजी अंगूर। दो केजी सेब और एक केजी अंगूर का मूल्य किसी दिन रुपए एक सौ साठ था। एक महीने बाद चार केजी सेब और दो केजी अंगूर का मूल्य तीन सौ रुपये हो जाता है। इस स्थिति को बीजगणितीय तथा ज्यामितीय रूपों में व्यक्त कीजिए। तो पहले हम करेंगे ज्यामितीय रूप में व्यक्त और उसके लिए मान लेंगे जो अज्ञात राशियां हैं उनको चर राशियों के रूप में। तो माना कि माना कि अब मूल्य वाली बात हो रही है तो वापस से दो केजी तीन केजी का नहीं मानेंगे, एक केजी सेब और एक केजी अंगूर का मूल्य मानेंगे। माना कि एक केजी सेब का सेब का मूल्य बराबर रुपीज एक्स तथा एक केजी अंगूर का अंगूर का मूल्य बराबर रुपीज वाई। एक केजी अंगूर का मूल्य कितना, रुपीज वाई। अब देखिए प्रश्नानुसार प्रश्नानुसार किसी दिन किसी दिन दो केजी सेब और एक केजी अंगूर का कुल मूल्य कितना है, एक सौ साठ रुपये। एक केजी का कितना, एक्स रुपये। दो केजी का कितना हो जाएगा, दो एक्स रुपये। एक केजी अंगूर का कितना, वाई। दोनों का कुल मिलाकर कितना है, एक सौ साठ रुपये। फिर एक महीने बाद की अगर हम बात करें तो चार केजी सेब यानी कि चार एक्स रुपए के आएंगे और दो केजी अंगूर अर्थात दो वाई रुपए के आएंगे। कुल मिलाकर दोनों के कितने रुपए हैं, तीन सौ रुपये हैं। ये हो गया समीकरण संख्या दो। कौन सा निरूपण कहते हैं बच्चों इसको? इसको कहते हैं बीजगणितीय निरूपण, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, ज्यामितीय निरूपण, और उसके लिए क्या करेंगे, प्रत्येक समीकरण के दो दो हल हम निकाल लेंगे। तो देखिए हम लिखेंगे समीकरण एक क्या है समीकरण एक, दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ, दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ से x के मान रखते जाइए, y के प्राप्त करते जाएंगे, या y के रखते जाइए, x के प्राप्त कर लीजिए। तो x बराबर देखिए बच्चों 50 रख देता हूं डायरेक्ट ही, क्योंकि बड़ी संख्याएं हैं, देखो 160 है ना, तो 50 रखने पर दो गुणा पचास प्लस वाई बराबर एक सौ साठ, और यहाँ से y बराबर आ जाएगा कितना, 160 माइनस सौ, अर्थात y बराबर आ जाएगा 60। Y बराबर 60 कब होगा, जब x बराबर क्या हो, 50। फिर x बराबर रख देता हूं बच्चों में 60, x बराबर 60 रखने पर जब आप x के स्थान पे 60 रखेंगे तो दो गुणा साठ प्लस y बराबर कितना आएगा, 160, और यहाँ से y बराबर आ जाएगा 160 माइनस 120, अर्थात y बराबर 40। अतः हम बना देंगे हल सारणी, हल सारणी। अतः समीकरण एक की हल सारणी इस प्रकार की होगी। ये x के मान, ये y के मान। x का मान 50 रखा, x का मान 50 रखा तो y का मान 60 आ गया। X का मान 60 रखा, x का मान 60 रखा तो y का मान कितना आ गया, 40। ये समीकरण एक के लिए हल सारणी हो गई। इसी प्रकार से हम समीकरण दो के लिए भी हल सारणी बनाएंगे। तो लिखेंगे समीकरण दो कितना है, समीकरण दो चार एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन सौ, चार एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन सौ से। फिर से देखिए x बराबर पचास रखने पर, जब आप x के स्थान पर पचास रखेंगे तो आ जाएगा, तो आ जाएगा चार गुणा पचास प्लस दो वाई बराबर तीन सौ। यहाँ से दो वाई बराबर आ जाएगा तीन सौ माइनस दो सौ, वाई बराबर कितना आ जाएगा, देखिए सौ बचेगा, सौ में दो का भाग लगाएंगे पचास आ जाएगा। तो x बराबर पचास तो y बराबर भी पचास।
तथा x बराबर रख देता हूँ साठ। साठ रखने पर देखिए चार गुणा साठ प्लस दो वाई बराबर तीन सौ और यहाँ से दो वाई बराबर आ जाएगा तीन सौ माइनस दो सौ चालीस और y बराबर आ जाएगा तीस। Y बराबर कितना आ जाएगा? तीस। क्यों आ जाएगा? देखिए तीन सौ माइनस दो सौ चालीस कितना होता है? साठ। साठ में दो का भाग लगाएंगे तीस। अतः अतः समीकरण दो के लिए, दो के लिए हल सारणी, ये जो दो हल निकाले हैं उनको हम सारणी में रखकर हल सारणी बना लेंगे। इस तरीके की हल सारणी आ जाएगी x और y के मानों में। X बराबर पचास तो y बराबर भी पचास, x बराबर साठ तो y बराबर तीस, x बराबर साठ तो y बराबर तीस। आइए अब करते हैं ज्यामितीय निरूपण, क्योंकि हल सारणी हमने तैयार कर ली है। ये ग्राफ ले लीजिए, x एक्सिस और y एक्सिस बना लीजिए। तो ये y एक्सिस मैंने बना लिया है, ये हो जाएगा x axis, x, x dash और ये y axis, y, y dash, y dash, ठीक है। फिर देखिए पैमाना, पैमाना लिखेंगे बच्चों, ये लिख रहा हूं मैं पैमाना यहां पर। अब देखिए मान आपके पास कैसे हैं, दस, बीस, तीस, चालीस टाइप के, तो इसलिए एक सेंटीमीटर बराबर मैं ले लेता हूं दस इकाई। एक सेंटीमीटर बराबर कितना, दस इकाई। जहां दोनों प्रतिच्छेद करते हैं एक्स अक्ष और वाई अक्ष, क्या लिख देंगे, मूल बिंदु। हर एक हल को दिखाते हैं बच्चों पहले समीकरण एक के लिए। पचास कोमा साठ, पचास कोमा साठ, एक्स पे पचास, एक दो तीन चार पाँच, ये हो गया पचास। वाई पे साठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये साठ छः के बराबर। तो ये वो बिंदु आ जाएगा जो दिखाएगा पचास कोमा साठ को। एक्स पे पचास देखिए, दस बीस तीस चालीस पचास, पांच खाने किसके बराबर हो जाएंगे, पचास इकाई के बराबर। वाई पे छः, एक दो तीन चार पाँच छः, छः खाने किसके बराबर, साठ इकाई के बराबर, क्योंकि एक खाना किसके बराबर है, दस इकाई के बराबर, ठीक है। दूसरा हल देखिए, साठ कोमा चालीस, एक्स पे साठ, एक्स पे साठ और वाई पे चालीस, तो एक दो तीन चार, ये लो, ये आ जाएगा साठ कोमा चालीस। दोनों को मिलाकर हम क्या खींच लेंगे, सरल रेखा खींच लेंगे।
दोनों बिंदुओं को मिलाकर सरल रेखा खींच दीजिए, सरल रेखा खींच दीजिए, जो किस समीकरण की होगी जिसके ये हल हैं। समीकरण कौन सा था? दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ। ये ये सरल रेखा कौन से समीकरण की है? ये है दो एक्स प्लस वाई बराबर एक सौ साठ। ठीक यही काम हम समीकरण दो के लिए करेंगे। दोनों हलों को दिखाइए, पचास कोमा पचास, एक्स पे पचास, वाई पे पचास, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, दस, बीस, तीस, चालीस, पचास। ये वो बिंदु आ जाएगा जो किसको दिखाएगा? पचास कोमा पचास को। फिर अगला अगला है साठ कोमा तीस, साठ कोमा तीस, ये वो बिंदु आ जाएगा जो दिखाएगा किसको? साठ कोमा तीस को। दोनों को मिलाएंगे और सरल रेखा खींच देंगे इस प्रकार से। क्या ये रेखाएं एक दूसरे के समांतर आई हैं? तो आ सकती हैं, क्योंकि हमने पढ़ा था कि जब भी हम द्विचर रैखिक समीकरण निकाय का ग्राफीय निरूपण करते हैं, प्रतिच्छेदी रेखाएं भी आ सकती हैं, संपाती भी आ सकती हैं और समांतर भी आ सकती हैं। प्रश्न संख्या तीन में हमारे पास किस प्रकार की रेखाएं प्राप्त हुई? समांतर रेखाएं। किस प्रकार की रेखाएं प्राप्त होंगी? समांतर रेखाएं। कौन सा समीकरण है ये? ये है चार एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन सौ। ठीक है, ये दूसरे समीकरण की रेखा कैसी हैं दोनों? समांतर। तो इस प्रकार से आप हल कर सकते हैं प्रश्नावली 3.1 के तीनों सवाल। उम्मीद करता हूं बच्चों आपको अच्छे से समझ में आ गया है। आप इनको पुनः एक बार प्रैक्टिस में लाएंगे, कोशिश करते रहेंगे। खुश रहिए बच्चों, धन्यवाद।